वेलकम टू माई चैनल ट्वाइट एक और यहां हम अन्बॉक्सिंग करते हैं ट्वाइज असेसरी और काफी सारी बच्छों के लिए प्रोड़क्स की गेंज की और आज हम लेके आया हैं बच्छों के लिए टूल सेट ट्रॉली शुरू करते हैं इसको बॉक्स को ओपन करते ह हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या मैटीरियल है और किस तरह से यह इंस्टोल होगा काफी इंट्रेक्शन्स इसमें शायद दी गई होगी क्योंकि वॉक्स की ट्रॉली काफी अच्छी है दोस्तों और देखने में काफी लाजवाप लग रहा है हमें सबसे पहले हम हमें यह ट्रॉली का आइटिंग नीचे का पार्ट मिला है उसके बाद हमें इसके टाइट्स मिल गए है जो यह देखिए हम इसको मैनुल्स में काफी कुछ इंट्रेक्शन दी गई है मैनुल्स आप देख सकते हैं यह देखिए इस तरह से मैनुल्स कैसे कैसे इसको इंस्ट आप देख सकते हैं कि इस box में से हमें काफी products मिले हैं, इस products में काफी चीज़ हमें दिखाई दे रही हैं, एक टॉली का सब पूरा setup है इसमें, और tools भी काफी दिये हुगे हैं, अब हम इसको install करते हैं, सबसे पहले हम इसके टायरों को install करते हैं ताकि टॉली बनाए जा सके, आप पार्स को हम रख देते हैं, साइट में और यह टायर को हम install करते हैं, सबसे पहले बड़े वाले टायर को हम लगाते हैं, यह देखिए इस तरह से यह easy installation है इसमें, आप इसको press करेंगे तो यह अंदर चला जाएगा, that's all, यह final हो गया है, अब हम इधर का टायर लगाते ह इसको ऐसे लगाते हैं, एक बार आपने हलका सा प्रेस करना है, और यह इस तरह से थोड़ा सा जोड़ लगाता है, और यह install हो जाता है, हमारे टायर दोने install हो गए है, अब यह काफी smoothly move कर रहे है, अब हम आगे के टायर भी install कर देते हैं, इसी तरह से, काफी असान है, इसमे यूज नहीं होती है, बच्चों के लिए ठीक है product, और ऐसे करते हैं, यह चोटा और बड़ा दोनो टायर ऐसी install हो जाएंगे, यह थोड़ा सा इसमें जो प्रेस करना पड़ता है, प्रेस करने के बाद इसमें लग जाता है product इस तरह से, अब हमारे टायर इंस्टोल हो गए ह अब इसके ऊपर के हम पार्ट को install करते हैं, वह यालो जाली जो आपको दिखाई दे रही है, सबसे पहले वह install होगी इसके अंदर, अलग अलग पार्ट में यह उल्टा करके लगा रहे हैं चाहिए हम इसको, इसको सीधा करके इस तरह से install होगी, और यह उदर का पार्ट है, इसको हम इस तरह से लगा देंगे, अब बाकी का पार्ट हम इसके उपर इसको लगाना है, देखिए हमारा यह ट्रे त्यार हो गया है, अब हम इसके बाद इसके उपर का पार्ट को install कर देते हैं, जो इसका handle है, अब इस तरह से यह handle ही इसमें smoothly move कर रहा है, अब सब प्रेस ह क्या हूं, अब इसको move करके दिखाते हैं, कैसे move होती है, यह आगे पीछे, हाराम से smoothly move हो रही है, अब इसके product दिखाते है, इसके सासत में क्या है, अब यह देखिए, हमारे पास हैं, यह देखिए हम इसको ओपन करते हैं इसके अंदर क्या क्या निकलता है वह हम चेक करेंगे देखिए यह एक तो इसमें कटर आ गया है छोटी सी अथोड़ी दिया इसमें वाव यह देखिए कितना अच्छा पोड़क्ट है यह ट्रिल मिशीन अस है फ्लास कोम नीचे रख देत इसमें दो स्कूरू भी दिये गए हैं यहां रख देते हैं और यह साथ में चापी है उनको खुलने और बंद करने के लिए वह भी नीचे रख देते हैं पेजकस देखिए कितना प्यारा है कितना प्यारा सा पेजकस बनाके दिया है और साथ में नटपोड को कसने के लिए वी हमें जोग फिल दिये है इसमें भी इन टूर दिया है। आद नट जोट इसमें और यह do के साहक इसके उपर बचाब नट कर सकता है। लगा सकता है वह unit cannot कर बना करके। दिखाता हम इसको start करके दिखाते हैं कि इसमें नट कैसे बोर्ड कसे कसा जाता है है तो ये कीट्स का ही और वैसे वीजूली बताया गया है इसको भी कैसे बनना है लेकिन प्रडक्त अच्छे हैं ये देखिए इसमें शायद ब्लास भी मूव करता है और चाबी भी मूव करती है वो भी हम आपको दिखा सकते हैं यह चाबी इस तरह से यह देखिए प्लास मूफ करता है प्रॉपर यह देखिए प्लास का मोर चाधा भी होता है खुलता भी है और अच्छा इमेजिंग प्रोडेक्ट है दोस्तों और बाय किया जा सकता है बच्चों के काम लगे रहेंगे और यह नट बोल्ड भी पूरा टाइट हो रहा है और इसके साथ चाबी का भी तालमेल है देखो चाबी पाना ऐसे लग जाता है प्रॉपर यह प्रॉपर शेप में दिया गया ह पेजकस भी इसमें यूज होता होगा मैं पेजकस भी ट्राइ करके देखता हूं यह दर से भी चाबी यूज होती है और यह पेजकस भी प्रॉपर इसके साइज का यह देखिए इसके मूब होता है हम हमारी वीडियो को लाइक कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा ताकि हम और नहीं वीडियो आपके लाते रहें और नएने प्रोडेक्स के साथ आपके सामने आते रहें जल्दी हम और वीडियो के साथ आपके सामने आएंगे थैंक्स वर वोचिंग प्लीज लाइक कीजेगा